फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Stock Market Adda में। दोस्तों बात करने वाले हैं V C L share के बारे में। चौदह रुपये में ये शेयर मिल रहा है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा रिटर्न कंपनी दिया है। अगर फाइव डे की चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा दस परसेंट की रिटर्न है, बारह रुपये तक आ गया था लेकिन अभी चौदह रुपये में मिल रहा है। और वन मंथ की चार्ट पैटर्न में भाई भयंकर गिरावट दिया है थर्टी सिक्स परसेंट की। अगर छः महीने की चार्ट पैटर्न आपको दिखाऊंगा थर्टी फोर परसेंट की गिरावट है। अगर मैं आपको फाइव ईयर की चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा चालीस परसेंट की गिरावट है, मैक्सिमम भी चालीस परसेंट की गिरावट है। कंपनी जो है बाईस अप्रैल यहाँ पर दोस्तों दो हज़ार बाईस को ये कंपनी लिस्टिंग हुआ है। चार्ट इसका इतना ही दिखा रहा है, तेईस रुपये करके लिस्टिंग हुआ था, तेईस रुपये से थर्टी थ्री रुपये तक ये शेयर गया था, लेकिन अभी देखिए कितना बड़ा गिरावट है। इस बीच गिरावट आपको दिखाऊंगा तो सत्तावन परसेंट कंपनी टूट चुका है। दोस्तों क्या इस शेयर को खरीदना चाहिए? दोस्तों पूरा वीडियो के साथ बने रहिए, पूरा डिटेल्स में हम लोग चेक करेंगे। दोस्तों शेयर को देख सकते हो, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बाय ज़्यादा हुआ है, निन्यानवे परसेंट माल उठाया गया है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, थर्टी सेवन हाई है, ग्यारह रुपया लो है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा है। दोस्तों सत्ताईस अप्रैल को कंपनी रिजल्ट डिक्लेरेशन किया था और दोस्तों यहाँ पर stock स्प्लिट हुआ है, इसी की वजह से इतना ही चार्ट दिखा रहा है। और प्रमोटर होल्डिंग एक भी शेयर भी नहीं, जो कि अच्छा बात है। पूरा डिटेल्स में अगर हम लोग इस शेयर को देखेंगे N S E B S E दोनों में मिलेगा, सेवेंटी करोड़ का मार्केट कैप रखा है। और दोस्तों stock पी फोर्टी सेवन है जो कि हाई है और बुक वैल्यू टू है, डिविडेंड नहीं देता, आर ओ सी आर ओ ठीक है, फेस वैल्यू टू का है। कर्जा सात करोड़ का है लेकिन रिजर्व उतना नहीं रखा है, चौबीस करोड़ का एसेट रखा है, वॉल्यूम अच्छा है, फ्री कैश बहुत ही कम रखा है। और दोस्तों थर्टी फाइव परसेंट की प्रॉफिट में चल रहा है कंपनी अभी, और कंपनी पर शेयर के पीछे थर्टी पैसा अर्न कर रहा है, नेटवर्थ अच्छा है। यानी दोस्तों यहाँ पर हम लोग को दो चीज़ दो चार चीज़ नेगेटिव नजर आया, ये तो stock भी माइनस है और रिजर्व कर्जा ज़्यादा है, रिजर्व कम है, और सारी चीज़ पॉजिटिव नज़र यहाँ पर हम लोग को आ रहा है। और दोस्तों आप देखोगे तो ट्रेडिंग बिजनेस करता है, आठ नंबर पर आता है। क्वार्टरली परफॉर्मेंस में दोस्तों अच्छा कारोबार हुआ है लेकिन माइनस में प्रॉफिट जनरेट हुआ है। ईयर वाइज कारोबार अच्छा हुआ है, प्रॉफिट चेक करोगे प्रॉफिट में ग्रोथ हुआ है, कंपाउंडिंग ग्रोथ पॉजिटिव है, C A G R positive, return on equity भी हम लोग को यहाँ पर पॉजिटिव नजर आ रहा है। अगर हम लोग कर्जा देखेंगे, कर्जा आगे दस करोड़ था, अभी सात करोड़ हुआ है, जो कि अच्छा बात है। एसेट में दोस्तों ग्रोथ है, नेट कैश फ्लो पॉजिटिव है। होल्डिंग अगर देखेंगे, होल्डिंग यहाँ पर दोस्तों हम लोग को शो नहीं हो रहा है। अगर आप ये चौदह रुपये वाला पेनी शेयर को बाय करते हो, बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी उठाना है और लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है, तभी जाकर आपको अच्छा रिटर्न यहाँ पर मिल सकता है। तो होप करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कोई नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।